इस वीडियो में हम नेक्स्ट ट्रेडिंग डे के लिए इंट्राडे स्टॉक्स का सिलेक्शन करने वाले हैं। इसके साथ हम ट्रेंडिंग मार्केट न्यूज़ और ट्रेंडिंग स्टॉक्स के बारे में भी आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो के एंड में हम निफ्टी और बैंक निफ्टी का एक टेक्निकल एनालिसिस करने वाले हैं, तो अगर आप किसी भी डिटेल को मिस नहीं करना चाहते तो आप इस वीडियो के एंड तक जरूर बने रह सकते हैं। और अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो आप इसे सब्सक्राइब कर सकते हैं और नोटिफिकेशन बेल को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आपको ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस की जानकारी सबसे पहले मिलती रहे। तो बिना देरी किए चलिए शुरू करते हैं। इस वीडियो में यूज़ किए गए ट्रेड सेटअप को सिर्फ इंट्राडे स्टॉक्स को पिक करने के लिए यूज़ किया गया है। अगर आप कोई भी ट्रेड लेते हैं तब आपको नीचे दिए गए वीडियोस को जरूर रेफर कर लेना चाहिए। लिंक आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा।
टुडे 15 अक्टूबर को निफ्टी में 87 पॉइंट्स का एक अपसाइड देखे जाने के बाद हम ग्लोबल इंडाइसेस में एक सिग्निफिकेंट रैली को ऑब्जर्व कर सकते हैं। इस वजह से हमें निफ्टी 50 के फ्यूचर लेवल्स में करंटली 40 से लेके 50 पॉइंट्स का एक रैली यहाँ पे देखने को मिल जाता है और हम फॉरेक्स मार्केट में यहाँ पे इंडियन रूपी में एक अपसाइड को फॉर्म होता हुआ देख सकते हैं। इस वजह से कल आपको मार्केट इवन फर्दर अपसाइड में ट्रेड करता हुआ दिखाई दे सकता है। तो आज हम इस वीडियो में ऐसे 3 स्टॉक्स के बारे में बात करने वाले हैं जिनमें कल आपको एक ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी फॉर्म होता हुआ दिखाई दे सकता है। सबसे पहला स्टॉक का चार्ट यहाँ पे आपके सामने आ चुका है। पिछले कुछ दिनों से हमें इस स्टॉक में एक रैली यहाँ पे देखने को मिल जाता है और आज इसने अपने 50 डेज के ईएमए लाइन के काफी ऊपर अपना क्लोजिंग दिया हुआ है। हम इसके मेजर ईएमए लेवल्स जैसे कि 9 डेज और 21 डेज के ईएमए लाइन्स पे भी एक स्ट्रॉन्ग बुलिश ट्रेंड को देख पा रहे हैं। इसके अलावा इसके वॉर्टेक्स इंडिकेटर, MACD indicator और वीवैप लेवल्स पे भी हमें एक स्ट्रॉन्ग बाइंग प्रेशर फॉर्म होता हुआ दिखाई दे रहा है, जिस वजह से कल ये स्टॉक हमें फर्दर अपसाइड में ट्रेड करता हुआ दिखाई दे सकता है। ये इंडिया का एक जाना माना ब्लू चिप शेयर है जिसे आप टाइटन के नाम से जानते हैं। इस स्टॉक में आज हमें लगभग 1.85% तक एक अपसाइड देखने को मिल जाता है। इसने आज अपने इंट्राडे हाई के जस्ट नीचे 1272 के लेवल्स पे आज अपना क्लोजिंग दिया हुआ है। आज हमें इस स्टॉक में लगभग 24% का एक डिलीवरी भी देखने को मिल जाता है। और अगर हम इसके स्टॉक फ्यूचर लेवल्स की ओर रुख करते हैं तो यहाँ पे हमें बाय साइड में काफी ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट्स देखने को मिल जाते हैं। इस वजह से कल आप इस स्टॉक को बाय साइड के लिए अपने वॉच लिस्ट में शामिल कर सकते हैं।
इसके बाद जो दूसरा स्टॉक है, इसमें हमें पिछले कुछ ही ट्रेडिंग सेशन में एक सिग्निफिकेंट रैली देखने को मिल जाता है। एक महीना पहले जब यह स्टॉक 450 के लेवल्स के आसपास ट्रेड कर रहा था, तब किसी ने ये बात नहीं सोचा था कि इस स्टॉक में आगे हमें इतना बड़ा रैली देखने को मिल जाएगा। करंटली ये अपने 50 डेज की EMA line के काफी ऊपर ट्रेड कर रहा है और कल भी हमें इस स्टॉक में ये रैली कंटिन्यू रहता हुआ दिखाई दे सकता है। यहाँ पे इसके मेजर EMA levels और VWAP levels पे हम अभी भी एक स्ट्रॉन्ग बुलिश ट्रेंड को देख पा रहे हैं। इसके वॉर्टेक्स इंडिकेटर और MACD indicator में भी हमें एक बाइंग प्रेशर फॉर्म होता हुआ दिखाई दे रहा है, जिस वजह से कल आप इस स्टॉक को बाय साइड के लिए अपने वॉच लिस्ट में शामिल कर सकते हैं। इस स्टॉक का नाम बंधन बैंक है। कल ये स्टॉक MSCI index में शामिल होने वाला है, जिसका असर कल आपको इस स्टॉक में फिर से देखने को मिल सकता है। आज इसने अपना नया 52 वीक्स हाई 638 के लेवल पे बनाने के बाद 623.7 के लेवल पे अपना क्लोजिंग दिया हुआ है। यहाँ पे हम इसके ऑर्डर बुक में एक सिग्निफिकेंट बाइंग प्रेशर को फॉर्म होता हुआ देख पा रहे हैं, जिस वजह से कल ये स्टॉक फर्दर अपसाइड में हमें ट्रेड करता हुआ दिखाई दे सकता है। तो आप कल इस स्टॉक को बाय साइड के लिए अपने वॉच लिस्ट में शामिल कर सकते हैं। जो तीसरा स्टॉक है, उस स्टॉक में आज हमें फिर से एक रैली देखने को मिल जाता है। यहाँ पे हम इसके 50 डेज के EMA line को भी काफी नीचे ट्रेड करता हुआ देख पा रहे हैं। इसके मेजर EMA levels और VWAP levels पे भी हम एक स्ट्रॉन्ग बुलिश ट्रेंड को फॉर्म होता हुआ देख सकते हैं। इसके वॉर्टेक्स इंडिकेटर और MACD indicator में हमें एक बाइंग प्रेशर फॉर्म होता हुआ दिखाई दे रहा है, जिस वजह से कल इस स्टॉक में हमें एक फर्दर अपसाइड देखने को मिल सकता है। ये HDFC group का शेयर है, जिसे हम HDFC life insurance company के नाम से जानते हैं। इस स्टॉक में भी हमें आज 1.8% से ज्यादा एक रैली देखने को मिल जाता है। इसने भी अपने इंट्राडे हाई के जस्ट नीचे 592 के लेवल्स पे अपना क्लोजिंग दिया हुआ है। कल अगर हमें मार्केट में एक रैली देखने को मिलता है तो हमें ये स्टॉक कल अपने लाइफ टाइम हाई की ओर मूव करता हुआ दिखाई दे सकता है। तो आप कल इस स्टॉक को बाय साइड के लिए अपने वॉच लिस्ट में शामिल कर सकते हैं। इसके बाद जो एक बोनस शेयर है वो है माइंडट्री लिमिटेड। कल इस स्टॉक का रिजल्ट अनाउंस होने वाला है, यानी कि Q2 FY 2020 का रिजल्ट कल माइंडट्री अनाउंस करने वाली है। इस वजह से कल इस स्टॉक में हमें एक सिग्निफिकेंट वॉलेटिलिटी देखने को मिल सकती है। तो आप कल इस स्टॉक को ट्रेडिंग पर्पस के लिए अवॉइड कर सकते हैं। इंडिया पोस्ट डिपार्टमेंट ने आज India post mobile banking app को लॉन्च किया हुआ है, जिसके मदद से आप अपने PPF account में ऑनलाइन पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं। तो आपको इसका पूरा फायदा आगे आने वाले दिनों में देखने को मिल सकता है। हम इसके ऊपर एक वीडियो प्रिपेयर करने वाले हैं, आप जरूर चैनल को चेकआउट कर सकते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट न्यूज को यहाँ पे हम देख पा रहे हैं वो हमें स्टार सीमेंट के ओर से जारी होता हुआ दिखाई दे रहा है। इसका बायबैक प्लान अक्टूबर 27 22 से स्टार्ट होते हुए नवंबर 5 तक चालू रह सकता है। इस वजह से आपको आगे आने वाले कुछ हफ्तों में इस स्टॉक में एक मार्जिनल रैली देखने को मिल सकती है। इसके बाद जो तीसरा न्यूज है हम यहाँ पे देख पा रहे हैं, अर्निंग सीजन से हमें यहाँ पे देखने को मिल जाता है एसीसी ने अपने प्रॉफिट में 45% का एक अपसाइड को पोस्ट किया हुआ है, यानी कि इसने अपने Q2 FY 2020 के रिजल्ट में अपने प्रॉफिट में यानी कि प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में 45% का एक अपसाइड को पोस्ट किया हुआ है। तो आपको इस स्टॉक में थोड़ी सी अपसाइड आगे आने वाले कुछ दिनों में देखने को मिल सकता है। MCX में हमें 100% से भी ज्यादा एक रैली Q2 में देखने को मिल जाता है, यानी कि इसके प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में हमें मोर देन 100% का एक रैली Q2 के रिजल्ट में देखने को मिल जाता है। इस वजह से इस स्टॉक में भी हमें थोड़ी सी रैली आगे आने वाले कुछ दिनों में देखने को मिल सकता है। फेडरल बैंक के Q2 result announce होने वाला है, इसमें 50 से लेकर 60% तक प्रॉफिट में हमें एक अपसाइड देखने को मिल सकता है। इस वजह से आगे आपको फेडरल बैंक को अपने वॉच लिस्ट में जरूर शामिल करना चाहिए। रात के 8:27 पे हम ग्लोबल इंडाइसेस में एक सिग्निफिकेंट रैली को ऑब्जर्व कर सकते हैं। इस वजह से हमें निफ्टी 50 के फ्यूचर लेवल्स में भी एक सिग्निफिकेंट अपसाइड देखने को मिल जाता है और फॉरेक्स मार्केट में भी हम इंडियन रूपी में एक अपसाइड को यहाँ पे फॉर्म होता हुआ देख सकते हैं। अगर हम निफ्टी 50 के टेक्निकल चार्ट की ओर रुख करते हैं तो आज हमें इसमें थर्ड कंसेक्यूटिव डे के लिए एक बुलिश कैंडल देखने को मिल जाता है। इसने आज अपने क्रूशियल एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेजेस को ब्रीच करते हुए हायर हाई फॉर्म करते हुए 11,428.3 के लेवल्स पे अपना क्लोजिंग दिया हुआ है। यहाँ पे हम इसके RSI level में भी एक बुलिश ट्रेंड को ऑब्जर्व कर सकते हैं और ये करंटली 56.95 के लेवल पे ट्रेड कर रहा है, जिसमें कल हमें एक फर्दर अपसाइड देखने को मिल सकती है। इसका मेन रीजन ट्रेड डील में हो रहे ऑप्टिमिज्म के चलते हैं, यानी कि चाइना और यूएसए के बीच में अगर trade deal, partial trade deal complete होता है तो हमें इसका असर ग्लोबल मार्केट्स में देखने को मिल सकता है। अगर हम इसके वीकली ऑप्शन चेन डेटा की ओर रुख करते हैं तो यहाँ पे आप इसके पुट साइड में करंटली 11,400 के लेवल्स पे भारी पुट राइटिंग को देख पाएंगे। इस स्ट्राइक पे हमें 10,83,450 पुट कॉन्ट्रैक्ट्स नया ऐड होता हुआ दिखाई दे रहा है और हम इस लेवल पे 17,22,150 क्यूमुलेटिव ओपन इंटरेस्ट कॉन्ट्रैक्ट्स को बिल्डअप होता हुआ देख सकते हैं। तो कल के लिए 11,400 का लेवल एक क्रूशियल सपोर्ट लेवल की तरह हमें उभरता हुआ दिखाई दे रहा है। इसके बाद अगर हम कॉल साइड में चेकआउट करते हैं तो यहाँ पे हमें 11,400 के स्ट्राइक पे in the money call contracts में काफी ज्यादा अनवाइंडिंग होता हुआ दिखाई दे रहा है और इसे हम हायर लेवल्स पे कॉल कॉन्ट्रैक्ट्स के जरिए ऐड होता हुआ देख पा रहे हैं। 11,500 के लेवल्स पे हमें 1.82 lakhs 100 कॉल कॉन्ट्रैक्ट्स नया ऐड होता हुआ दिखाई देता है और इस लेवल पे हमें 16,15,350 open interest contracts buildup होता हुआ भी दिखाई दे रहा है। तो हम कल के लिए 11,500 के लेवल्स को एक क्रूशियल रेजिस्टेंस लेवल की तरह कंसीडर कर सकते हैं। अगर निफ्टी इस लेवल को ब्रीच करने में कामयाब होता है तो हमें ये 11,600 के लेवल्स की ओर मूव करता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि इस लेवल पे भी हमें आज भारी कॉल राइटिंग देखने को मिल जाता है। इसके बाद अगर हम बैंक निफ्टी की ओर रुख करते हैं तो आज इसने अपना 3 दिन का लूजिंग स्ट्रीक को खत्म करते हुए एक बुलिश कैंडल का फॉर्मेशन किया हुआ है और इसने आज अपने most of the EMA lines को ब्रीच करते हुए 28,555 के लेवल्स पे अपना क्लोजिंग दिया हुआ है। इसके लिए एक रेजिस्टेंस लेवल के रूप में हमें 100 डेज का EMA line form होता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि 100 डेज का जो EMA line है जिसे हम 28,757 के लेवल पे देख पा रहे हैं, वो इसके लिए एक मेजर रेजिस्टेंस लेवल की तरह उभरता हुआ हमें दिखाई दे सकता है। अगर कल बैंक निफ्टी इस लेवल को क्रॉस करने में कामयाब होता है तो हमें ये फर्दर अपसाइड में मूव करता हुआ दिखाई दे सकता है। इसके RSI level में भी हमें करंटली एक बुलिश ट्रेंड देखने को मिल जाता है, जो कि कल भी हम कंटिन्यू रहता हुआ देख सकते हैं। इसके बाद अगर हम इसके वीकली ऑप्शन चेन डेटा की ओर रुख करते हैं तो यहाँ पे आप इसके पुट साइड में 28,500 के लेवल्स पे 89,320 पुट कॉन्ट्रैक्ट्स को नया ऐड होता हुआ देख पाएंगे। तो हम कल के लिए 28,500 के लेवल्स को ही एक इमीडिएट सपोर्ट लेवल की तरह कंसिडर कर सकते हैं। और अगर हम लोअर लेवल्स में चेकआउट करते हैं तो यहाँ पे हमें 28,000 के लेवल्स पे भारी पुट राइटिंग देखने को मिल जाता है। इस स्ट्राइक पे हम 2.15 lakhs 160 put contracts को ऐड होता हुआ देख पा रहे हैं और इस लेवल पे हमें massive 5.06 lakhs 140 cumulative open interest contracts buildup होता हुआ भी दिखाई दे रहा है। तो हम कल के लिए 28,000 के स्ट्राइक को एक क्रूशियल सपोर्ट लेवल की तरह कंसिडर कर सकते हैं। इसके बाद अगर हम कॉल साइड में चेकआउट करते हैं तो यहाँ पे हमें 28,500 के स्ट्राइक पे भारी कॉल अनवाइंडिंग होता हुआ दिखाई दे रहा है और कॉल राइटर्स हायर लेवल्स पे इसे ऐड कर रहे हैं, यानी कि कॉल राइट कर रहे हैं। हमें 29,000 के स्ट्राइक पे करंटली सबसे ज्यादा 5.70 lakhs 420 कॉल कॉन्ट्रैक्ट्स यहाँ पे फॉर्म होता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि हम इस लेवल पे सबसे ज्यादा कॉल राइटिंग को देख पा रहे हैं। तो हम कल के लिए 29,000 के स्ट्राइक को ही एक क्रूशियल रेजिस्टेंस लेवल की तरह कंसिडर कर सकते हैं। इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए और हमारे चैनल को अपना प्यार और सपोर्ट देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। And finally thanks for watching.